कुछ करिये, कुछ करिये, बस बस बड़ा बोदे, अब कुछ करिये नमस्कार मैं करमीर सिंग, मेरे साथ आप देख रहे हैं खास कारे करम क्लाश टोपर क्लाश टोपर में आज हम पहुंचे हैं BND सीनियर स्कैनरी स्कूल खातो दड़ा यहां पर हमारे साथ स्कूल के बारवी के बच्चे हैं जिनोंने अपने स्कूल के अंदर अपनी क्लास में टोप किया है, वो बच्चे हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे आज हम जानेंगे किस तरह का उन्होंने प्लान करके अपनी पढ़ाई की थी, किस तरह के तैयारी BND स्कूल की तरफ से करवाई जाती है, किस तरह यहां से टीचर पढ़ाते है, मैनेजमेंट की क्या कुछ सोच है, किस तरह का यहां का स्कूल का माहूल है ये सब कुछ जानेंगे अभी भावकों से भी बात करेंगे स्कूल मैनेजमेंट से बात करेंगे और जो इन स्कूल का बारवी का रजल्ट रहा है उसके उपर भी चर्चा करेंगे ये सब कुछ आज हम इस अपने प्रोग्राम में करने वाले हैं तो हमारे साथ सबसे पहले स्क से पहले बेटे आपको बहुत-बहुत भधाई हमारी तरफ से ये बताइए कि जिस परकार से आज के समय में जो पढ़ाई होती है हर माबाप अपने बच्चों को स्कूलों में भेजता है चाहे हो प्राइवेट हो या सरकार स्कूल आप जब बेंडी स्कूल में आ रहे हैं बे ताकि वो अपने पढ़ाई में बहुत ही आगे बड़ी है आप नोन-मेडिकल से हैं अभी आपने बार भी पास कर ली है इन फ्यूचर क्या कुछ प्लान आप अपने लाइफ के अंदर लेकर चल रहे हैं क्या सपने हैं आपके जिंदगी के क्या कुछ बनना चाह रहे हैं आ आगे तल आइवांट टू बी पाइलेट इन इंडियन एर फोर्स तो सर्व माई कंट्री हिमान्सू की इच्छा है एक पाइलेट बनने की और अपने देश की सेवा करने की तो यह बताइए कि आपका स्टडी प्लान क्या कुछ होता था किस तरह से आप अपना प्लान करके पढ़ते थे है मैं रोज गर पर कम से कम साथ से आट गंटे पढ़ाई करता था और शकूल में हमारे एक्ट्र कलासे ले जाती थी साम को मैंने कोई भी एक्ट्र की लिया सकूल और सकूल के टीचरां की और मिरे परिवार वालों की महनेस से ही आज मैं यह नंबर ले पाया हूं कि आपके परिवार के विशे में भी थोड़ा सा बताई जिस प्रकार आपने कहा कि परिवार जो है मम्मी पापा क्या कुछ करते मेरे माता पिता ने मुझे पढ़ाई में बहुत यह सहयोग दिया उन्होंने मुझे अवैश्य पढ़ाई के लिए आग्य बढ़ने का परिजिवार किया इसके साथ साथ हमारे साथ दूसरे बच्चे हैं उनसे भी हम बात कर लेते हैं हमारे साथ अब स्यांब यह भी B.I.D. School के टोपर हैं आर्ट स्ट्रीम से हैं, आर्ट स्ट्रीम के अंदर इन्हों ने टोप किया है, और देखिए एक बात और हम यह किलिए कर देते हैं, क्योंकि हर्याना विद्याले सिक्षा बोर्ड का जो परिक्षा पहना घोसित होता है, तो हर्याना विद्याले सिक्षा बोर्ड भी जो अपने टोप बच्चे हैं वो परतेक स्ट्रीम के इसाब से चांटे हैं उसी इसाब से स्कूल ने भी अपने टोप बच्चे चांटे हैं art stream के अलग होते हैं वीजन के अलग होते हैं commerce के अलग होते हैं तो उसी कड़ी के अंदर ये बच्चा हमारे साथ है जिसने art side से अपने school के अंदर टोब किया है सबसे पहले बीटे आपको बहुत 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 आजे दन्यवाद सर्ट यह बताईए कि जिस परकार से आज के समय में जो बच्चे हैं तो आपने आर्ट लिया है आर्ट में कौन सा सब्जेक्ट आपका फेवरेट है हिस्ट्री एंड इंग्लिस यह सब मेरे फेवरेट सब्जेक्ट है सर। स्कूल के अंदर किस परकार का माहूल है पढ़ाई कैसे करवाई जाती है देखे सर स्कूल में बच्चों को बिल्कुल दबाव में पढ़ाई नहीं करवाई जाती है उन्हें अच्छे से उन्हें सही गाइड लाइन दी जाती है हमारे चेर्मेन भी प्रेयर के मादम से बड़ सबसे जाने के संबावना चांस उनके लिए सबसे जादा है अपोर्चनुटी सबसे जादा होती है आपका स्टेडी प्लान क्या कुछ रहता था किस तरह से आप अपने पढ़ाई को पढ़ते थे क्या कुछ प्लान लेकर के आप अपनी पढ़ाई करते थे स्कूल में कितना समय जो होता था उसके अलावा घर पे क्या कुछ कितना प्लान करते देखे सर घर पे मैं ज़्यादा तो नहीं लेकिन मैं एक आगरता के साथ 4-5 गंटे पड़ लेता था इसके बाद स्कूल में एक्स्टा क्लासिज लिजाती थी टूशन की तो कोई जरूत ही नहीं थी सर इस तरह अच्छी प पिडियोंका है जिनोंने बी-ेंडी स्कूल के अंदर मेडिकल साइड से इन्होंने स्कुल में टोप किया है तो इन से हम जानते एं सबसे पहले बेटा आपको बहुत-बहुत बशाय जिस परकार से हमने जो है और बच्चों से जाना तो आप ये बताए कि कि पता ए कि सकूल कि जो है कुछ समझ्यां आ जाती हैं तो उसको लेकर के B&D स्कूल का माहूल किस तरह का रहा है कि होगा स्कुल का आप्पिसिप्लिन बहुत अच्छ है हमारे स्कुल के चैर्मन विजे也पाल säger हर रोज प्रेर में हमें हमें मोटिवेट करते coeur discipline के निय हमें बताते हैं क्लास में भी वह आकर discipline के बारे में काफी कुछ सिखाते हैं तो आप जो है medical side share हैं अभी आपके सपने जो है क्या कुछ है क्या कुछ आप आगे life में बनना चाहेंगे मैं doctor बनना चाहती हूं बहुत अच्छी बात है तो ये बताइए कि आपने जो मुकाम हासिल के अपने स्कूल के अंदर टोप किया है और ये अपने आपने एक बहुत बड़ी उपलब्दी होती है जब स्कूल के अंदर साट साट असी सो जितने भी बच्चे होते हैं उनके अंदर सबसे अलग जा करके सबसे उंच मुकाम हासिल करना प्रेरना कहां से मिलती कौन मोटिवेट करता आप हमें हमारे स्कूल में सभी टीचर इंस्पायर करते हैं और घर पे हमारे फैमिली वाले मॉम डैड सभी इंस्परेशन देते हैं फैमिली की बात करें तो फैमिली बैग्ग्राउंड के अंदर मम्मी पापा क्या कुछ कितने पढ़े लिखे हैं और क्या कुछ करते हैं पापा मेरे फार्मर मम्मी आउस फाइफ है लेकिन वो मेरे लिए बहुत कुछ करते हैं हमेशा मुझे मेरे लिए डेडिकेट रहते हैं मुझे हमेशा इंस्परेशन देते रहते हैं फ्यूचर के बारे में भी बताते रहते हैं द घरे लुकारियों से जुड़ी हुई है लेकिन ये एक बहुत अच्छी बात है कि महंदरगर जिले के अंदर अगर हम विशेश कर बात करें तो शिक्षा को लेकर के माबाप जो है बहुत ज़्यादा जागरूक हैं और वो अपने बच्चों को उन्होंने जिस भी तरह से अप अब हम जो हैं यहां स्कूल मैनेजमेंट है और इन बच्चों के अभी भावक हैं उनसे भी हम जानेंगे और उनसे हम बात करेंगे तो आप हमारे साहथ बने रहें अब हमारे साथ step 자기 स्कूल के टोपर उल्चे हैं उनके अभी भावक हैं हमारे साहथ Master पापा है और पिर्यंका के पापा है उनसे हम बात करते हैं जिस परकार से आपके बच्चे ने पुरी स्कूल के अंदर टोप किया है तो आप उसके जो सपने हैं साकार करने के जाएंगे किस परकार से उनके जो सपने हैं पाइलेट बनने के वो कैसे पुरे हो जाना चाहता हू तो आप उसको फुल स्पोर्ट करेंगे जी बिलकुल आप करते क्या है मैं सब्सक्राइब वहां लगे हुए हैं बहुत अच्छी बात है तो जिस परकार से आपका बच्चा पढ़ा है उसको ट्विशन वगेरा पर कभी आपने भेजा अब हमारे साथ पिर्यंका के पापाजी है तो उन से जानते हैं सर आपकी बेटी ने पुरी स्कूल के अंदर टौप किया है बहुत अच्छी बात है तो अब जो बेटी के लिए क्या कुछ करने वाल क्यों कि हमने अकसर देखा है कि गाउं के अंदर अभी भी लड़कियों की स थोड़ी से माबाप संकोच कर जाते हैं आजी नहीं जी हम लड़की को जितने पढ़ेगी उतने पढ़ाएंगे कोई वो नहीं है मेडिकल के लिए त्यारी करेगी आगे भी पढ़ेगी इसमें को अजी पूरा पूरा तो आप उसमें पूरी से पिलन करेंगे बहुत अच्छी माहूल बहुत बढ़ी आया जी मेरे बच्छे काफिक पांसे साल से यहां पर कंटीनिव आ रहे हैं कोई किसी परकार की कोई दिक्कत नहीं है सारा स्टाफ बढ़ी आया के चैर्मेन भी साब प्रिंसिपल साब सब बिलकुल बढ़ी आया जी अब हमारे साथ बी एंडी अलको मेडिया को बहुत बहुत बढ़ाई और प्रिक्षा प्रिणाम तो सर हम काफी लंबे समय से बी एंडी पूरे जिले में बहुत अच्छा प्रिणाम दे रही है पिछले छे साथ वर्ष से ही हम अच्छे कंपीटिशन में है और जो स्कूल लगातार कंपीटिशन जाती है अब हम हर सालिय चाते कि हमारा बच्चा इसमें टोप करे मैंने जब दस स्वी में हमारी बच्चे टोप पर थी उस दिन भी आपको बताया था कि अगला जो हमारा निशाना वो स्टेट का है डिस्टिक में तो हम पिछले कई साल से पोजिशन प्राप्त करते आए है अगला जो निशाना है वो हमारा स्टेट का है और अब खेलों में हमने काफी धान दिया करम्बिर जी क्योंकि बच्चे खेल में काफी निकलते हैं अभी मेरे पास च्यार कोच हैं अभी परोकपड़ी का मैंने कोच लगा है तो जो बच्चे थोड़े से कम पड़ते हैं वो बच्चे बच्चों को प्रक्टिस करवाते हैं एक बी एंडी के अंदर एक अच्छा डिशिप्लीन है जी बहुत अच्छा माहूल है और टीचर्स जो है उनक से यदी कोई चेर्मेन दूरी बनाएगा तो सफलता नहीं मिलेगी मैं अपने टीचर्स से दिल से जुड़ करके रहता हूं और टीचर्स एक बहुत मजबूत कड़ी होती है वो अपने बच्चों को दिल लगा करके पढ़ा दे तो उसका बच्चा कभी करम्बिर जी पिछे रह नहीं सकता तो अपने टीचर्स का पूरा रस्पेक्ट करता हूं और मैं आपके चैनल के मादम से सबी टीचर को अभी बावकों को बहुत बहुत बदाय देना चाहता हूं कि मेरे अभी बावक भी और टीचर्स बहुत अच्छे हैं जो बच्चों के साथ जैसे ही फोन करते हैं तुरंत स्कूल में आकर के पैरेंट्स उन बच्चों के सुनाई करते हैं आज हमने आपको BND स्कूल के स्क स्कूल टोपर्स बच्चों से मिलवाया और उनसे जाना और उनके भविस्य के सपने क्या है ये जाना फिर किसी दूसरे स्कूल की विजिट करते हैं वहां के बच्चों से मिलवाते हैं उनके विशे में आपको जानकारी देते हैं अभी के लिए इतना ही कैमरामेन अमरिच चो के साथ करमवीर सिंग टेलको मीडिया